Hey guys, welcome back to being smart आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे picture in picture mode की जिसे हम PIP mode भी कहते हैं आप लोगों ने security cameras के monitor अगर देखे होंगे तो आपको पता होगा कि एक ही screen पे काफी सारी वीडियो एक साथ चलती है तो इसे हम PIP mode कहते हैं So guys, Android phone में PIP mode यूज करने के लिए काफी सारे methods हैं जैसे आपको third party applications मिल जाएंगी जो आपके phone में PIP mode चला सकती है तो इस वीडियो में मैं बात करूँगा कुछ ऐसे methods की जिनको यूज करके आप किसी भी Android phone में PIP mode यूज कर सकते हैं और guys इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा last में MI users के लिए एक बहुत ही अच्छी bonus trick है जो आपको जरूर देखनी चाहिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो चैनल को subscribe कर लिजे और इस bell icon को भी click कर दीजे हमारी सारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए यह trick आप किसी भी android phone में use कर सकते हैं चाहे वो samsung का हो vivo, oppo, mi या किसी भी brand का phone हो बस android होना चाहिए तो दोस्तो आप लोगों ने UC browser का नाम तो सुना होगा android phones के लिए one of the best browsers में इसका नाम आता है तो अगर आप लोग के पास यह browser नहीं है तो play store में जाके से download कर लीजिए और अगर आपके पास पहले से downloaded है तो इसे play store पे जाके latest version पे update कर लीजिए UC browser डाउनलोड हो जाने के बाद आपको किसी भी एक website पे जाना है जहां पे आप वीडियो चला सकते हैं चाहे वो facebook हो youtube हो, twitter हो या कोई भी website हो जिसमें आपको बस एक video प्ले करनी है जैसे आप video प्ले करेंगे तो आप लोग notice करेंगे नीचे की side एक छोटा सा option है और इस option को अगर आप लोग tap करेंगे तो आपकी video browser से detach होके browser के उपर आ जाएगी और आप लोग देख सकते हैं कि इस video को आप अपनी finger से कहीं पे भी move कर सकते हैं और अब अगर आप अपना home screen का button भी दवा दे तो browser आपका close हो जाएगा बट आपकी video अभी भी चल रही है और आप इसको आप अपने हिसाब से resize कर सकते हैं और किसी भी size में यूज करके आप side by side कोई और application यूज कर सकते हैं जैसे आप chatting कर सकते हैं या browsing कर सकते हैं facebook यूज कर सकते हैं और आप लोग चाहें तो video को full screen mode में भी देख सकते हैं यही से ओके गाईज ये trick सिर्फ उन users के लिए है जिनके पास Xiaomi के devices हैं तो mi phones में UC browser वाली trick तो properly work करेगी इसके साथ में यही काम करने का एक और सरीका है अगर आप mi phones में shock browser या default browser में जाएं और फिर से कोई भी site खोल लीजे जिसमें आपको कोई एक video प्ले करनी है video प्ले करने के बाद सबसे उपर right side में आप लोग को एक icon दिखेगा इसे tap कर दीजे tap करने के बाद आपकी video पहले की तरह browser से detach हो जाएगी और अब आप इस video को कहीं पे भी move कर सकते हैं और इसे resize कर सकते हैं and same side by side कोई और काम कर सकते हैं आप कुछ लोग कहेंगे कि यही चीज मैं अपने phone में split screen feature को use करके कर सकता हूँ जो की नए MIUI 9 update के बाद मिली है तो guys काफी सारे phones ऐसे भी है MI के जिन में MIUI 9 का update नहीं आया तो उनके phone में split screen mode नहीं है तो वो इस browser की trick से इसको use कर सकते हैं and split screen mode में आप ना तो video का size change कर सकते हैं ना उसे पूरे screen पे move कर सकते हैं इसके लिए हैं इसके लिए आपको अपने UC browser में पहले की तरह video प्ले करनी होगी और उसे PIP mode में लाना होगा जैसे आप PIP mode में लाएंगे तो आपकी video browser से बाहर आ जाएगी तो उसको आप screen में कहीं पे भी set कर दीजिए next अब आपको shock browser में भी video प्ले करनी है and again उसको PIP mode में ला दीजिए लाने के बाद उसको भी screen पे कहीं पे set कर दीजिए and lastly आपको YouTube application खोल ली है इसमें आप कोई भी video प्ले कर दीजिए और उस video को आपको split screen mode में लाना है so guys जैसे आप split screen mode में लाएंगे तो YouTube की video भी आपके screen में आ जाएगी so guys अब तीनों videos को properly resize कर लीजिए और अब आप लोग देख सकते हैं कि तीन अलग-अलग application से अलग-अलग video एक ही time पे आपके phone में चल रही है and guys तीन ही नहीं 4, 5 या 6 भी video आपके phone में चल सकते है बट इसके लिए आपको फिर से third party application डाउनलोड करनी होगी जो आपके phone में PIP mode का feature ला देती है so guys ये थी आज की trick जिसमें आप किसी भी Android phone में PIP mode यूज़ कर सकते हैं so that's it for today guys वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से like करना, share करना कोई भी doubt है तो नीचे comment section में जरूर लिखेगा and as always thanks for watching